हे वासब गाइस आई होब कि अप सब लोग बहुत अच्छे हैं तो आज मैं हॉली लैंड लार्क एम टू माइक का रेंज टेस्ट करूंगा वैसे कंपनी ने क्लेम किया है कि 300 मिटर तक इसका रेंज है तो आज हम इसका प्रैक्टिकल टेस्ट करेंगे और देखेंगे कितना अच्छा आडियो निकाल पाता है तो अभी मैंने मोबाइल पर एक एप ओमिन किया है इससे मैं अपना डिस्टेंस मेजर करूंगा अपना डिस्टेंस रिसेट कर लिया है यहां से मैं डिस्टेंस मेजर करूंगा और पीछे तक जाऊंगा और देखूंगा कितना डिस्टें तक क्लियर औडियो आ जाएगा मुझे थोड़ा पिछे मुड़ के जाना पड़ेगा क्यूंकि इस तरह से ज्यादा दूर तक में जा पाऊंगा तो अभी मैं फार्टी मीटर डिश्टंस पर चुका हूं और थोड़ा पीछे जाएंगा ऑपको क्लियर औडियो आरहा होगा मुझे तौ भी पता नहीं चल गा है तो घर पर जागे आपको करेंगे तब पता चलेगा तो अभी और थोड़ा दू जाते हैं टोटाल हंड्रेट मिटर डिस्टेंस कबर करते हैं उसके बाद देखते हैं और कितना अच्छा आता है कि 90 मिटर कंप्लीट । और अभी मैं पूरा हंड्रेट मिटर डिस्टेंस पर खड़ा हूँ ऐह वह की अभी आपूर्यार वह्यार ओड्यो हूँ जो video record हो रहा है है मुझसे कितना distance लई है एक और तो अभी SCA cambi-s ciento को चलते हैं तो अगे मैं पीछे मूड के बाद करता हूँ अभी तो चलिए देखते हैं कितना अच्छा आया है अभी बैक करते हैं कैमेरा के तरफ तो अभी मैंने कैमेरा पर देखा तो इसका ओडियो 100 मिटर तक भी क्लियर ली आ रहा था तो एक बजेट माइट के हिसाब से मतलब 12,000 अप्रोक्स इसका प्राइस है उसके हिसाब से 100 मिटर तक बहुत ही क्लियर आडियो आ रहा था तो कंपणी ने क्लेम किया है 300 मिटर तक लेकिन 100 मिटर तक अभी हम जाच सकते थे क्योंकि इसके पीछे कोई रास्ता नहीं है तो यह वाला माइक बहुत ही इसा है अभी आपको आइडिया लग गया होगा कि आपको यह माइक लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए तो अगर वीडियो थोड़ा भी इंफॉर्मेटिव लगा तो एक लाइक करना और अपने दोस्तों के साथ सेर ज़रू करना आज के लिए बाई-बाई-बाई टेक क प्रणार